हाई फ्रेंड्स मैं किरन और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूटिब चानल पे जो है टेक्निकल स्वराज्ज गाइस हम यहाँ पे एक आज न्यू रिकूर्टमेंट लेके आया है न्यू रिकूर्टमेंट का यहाँ आप नोटिफिकेशन लेके आया है और यह जो रिकूर्टमेंट हो रहे है यह दो फोर्टिलाइजर्स आन केमिकल लिमिटेड में कंपनी में हो रहे है यहाँ पे LGBT की बात करते हैं अगर आप दसवे पास हो या आपने ITI किया है या आप बारावी पास हो या आपने ग्राइजर्शन डिग्री पास आउट हुए हो या अपने पोस्ट ग्राइजर्शन किया है MBBS किया है CA किया है Agriculture डिग्री है Engineer डिग्री है तो आप इस भरती के लिए ज़रूरा आविदन कर सकते हो Vacancy Portal Post के यहां पर बात करते हैं तो 274 आपको यहां पर पोस्ट मिल रहे है अंतिम डेट के बात करते हैं तो 25 2019 इसके अंतिम डेट है और यह जो form है आपको online मत्यम से आविदन करना है तो इसका जो form है guys 6 मैं से चालू होने वाले है ठीक है इसके आविदन 6 मैं से चालू होने वाले है अंतिम डेट के आपको यहां पर 20 का एक अकरी मिल रही है तो guys आप अंदाजा लगा सकते हो आपको बस यहां पर 14 दिन मिल रहा है अगर आपने यह वीडियो अभी तक देखा नहीं है अभी तक इसको अपने like ने किया है अभी तक आपने आपके friends लोग के साथ share ने किया है तो आप इसे तुरंत share किये क्योंकि guys यह बहुत अच्छा आपको मौका मिल रहा है सभी को तो इस वीडियो में हम जाने कि इसका notification पूरी जानकरी इसका जो आपधन किस्वर करे करना है तो आप बने वे हमारे साथ वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे request करते हैं अगर आप हमारे YouTube चानल पे नए हो और अभी तक आपने हमारे चानल को subscribe नहीं किया तो आप हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करो यहाँ पे आपको 5 वी पास, 8 वी पास, 10 वी पास, 12 वी पास अगर आप graduate हो, इंचिन मैं सबसे पहले उसकी ओपर आपको बता देता हूँ, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और उसके साथी बेल आइकन को दबा दीजे ताकि आपको latest updates और वीडियो जल से जल मिल सके, तो आईए और देखते हैं इसका notification बहुत अच्छे से, तो जैसे आप हमारे होम स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह जो recruitment हो रहे हैं, the fertilizer chemical limited में हो रहे हैं, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, important dates की, तो इसके जो आविदर हैं, वो 6 तारिक से जैसे मैं आपको बता रहे था, 6 तारिक से चालू होने वाले हैं, अंतिम डेट की यहाँ पर बात करते हैं, 25 2019 मतलब आपको बस 14 दिन ही मिल रहे हैं, last date जो है बलकि payment का, तो आपको 20 तारिक को ही करना पड़ेगा, 25 2019 के पहले ही आपको payment करना है, payment mode आप online माध्यम से कर सकते हो, credit card, debit card, net banking से, अभी यहाँ पर application जो fees है, exam fee होते है, gender category, OBC category के लिए, तो इनको यहाँ पर 1000 रुपे fee है, जो बलकि बहुत जादा है, और general category, OBC category जिसमें आपको 25 पोस्ट मिल रहे है, 25 लेके 44 पोस्ट मिल रहे है, तो उसमें आपको 500 रुपे है, ST, ST को यहाँ पर किसी प्रकाल की fee नहीं है, वो जो candidate से free of cost यहाँ पर आविदन कर सकते हैं, यहाँ पर बात कर से, जैसे मैंने आपक किया है, 12 वी किया है, graduation किया है, post graduation degree, MBBS, CA, agriculture degree है, engineer, किसे भी stream में अगर आपके पास degree है, तो आप इस भरती के लिए जरूर आविदन कर सकते हो, यहाँ पर आपको age limit जबर्दस मिल रहे है, जो बलकि अगर आपकी age 26 years है, और कम से कम 48 years तक है, तो आप इस post के लिए जरूर आ चपवा गया था, मैं आपको वो दिखाना चाहता हूँ, तो guys, यह रही, यह notification, तो job location की बात करते हैं, यहाँ के सबसे पहले, तो guys, यह job location के पहले मैं आपको बतना चाहता हूँ, यह जो recruitment जो हो रही है, मतलब यहाँ पे आपको बहुत सारे post मिल जैसे, assistant general manager की यहाँ पे post म है, senior manager, design, mechanical, फिर उसके बाद senior manager, design, electrician, ठीक है, resource, फिर matter, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे, 20 से, मतलब यहाँ पे बहुत आपको पोस्ट मिल रहे है, ठीक है, बस आपको क्या करना है, आपको देख रहा है, यह जो भरती आई है, इसमें महिला एवं पुरुष, दोनों candidates आव जवाब होगी है, पूरे भारत में होगी, ठीक है, कहीं पे भी आपकी जवाब लग सकती है, उसके आगे इन्होंने category के वाइस divide किया है, कि कितने संका आपको यहाँ पे post मिलेगे, नमबर आप post की यहाँ पे बात करती है, अगर तो आगे वो बता है, SC को, ST को, OBC को, General category को, EWS को कितने मिल रहे है, जैसे कोई, आप भी देखो guys, यहाँ से 30, 30 जो नमबर है, यहाँ से केरला, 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 फिर उसके करना, टक तेलंगना, अंदरकदेश, तमिलाडू, केरला, तेलंगना, ठीक है, यहाँ पे भी आपकी posting, मतलब यहाँ की जो है guys, भरती, यह तो उ इनोंने बता है, आपकी जो जो जाब, लोकेशन होगी, वो केरला में होगे, तो केरला आपको मल्यलम आना चाहिए, करनाटक में आप जाओगे, तो आपको करनेड़ आना चाहिए, तेलंगना में आपको आपको बहुत अच्छे से थोट छोटा छोटा बात है guys, यह आपको बहुत अच्छे से समझ में, तो गाइस मैंने आपको सारी बात सारी जान करें, आपको बहुत अच्छे से बताईए, यहाप यह पे पेमेंट आपको जबरदस मिल रहा है, मान के चलो गाइस आपकी जो पहले तंका होगे, मतलब 40-45,000 आपको अराम से मिल जाएगी, पूरे इ अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कत आती है, तो आप हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करके पूच सकते हो, क्योंकि यहाप लगबख है, मैं आपको बाताना चाहता हूँ, तो यहाप आपको बहुत सारी पहुता, 33-34, यहाप देखो गाइस, तो यहापे आपको 44, I think, लास अच्छे से बता है, तो आप इसे बहुत अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, इस ताकि आपके जो मन में, अगर किसी प्रकार की सवाल आते हैं, डाउट साते हैं, तो मैं वो तो प्लियर कर दिया है, मतलब, अलड़े मैंने आपको बता है, कि इसका examination fee क्या होगा, isolation क्या हो ग अगर आपको किसी प्रकार की दिक करता है, तो मैं तो आपको बोल दिया, कि आप हमें WhatsApp कर दिया, हम आपका जो प्राब्लम होगा, वो साउट आट करने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे सबसे पहले आविदन आपको www.facct.co.in, आपको यहाँ पे जाना है, और यहाँ पे आपको रेजिस्टेशन करना है इच्छे तारीक से, तो आगे की जो अप्लिकेशन है, मतला आपको किस प्रकार आविदन करना है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, मिलता हूँ, अगले वीडियो में तब तक ख्याल रखेगा, औ जय भारत, वंदे, मातरम